नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरुप कुमार और आज हम केमिस्टरी के लास्ट लेसन इनवर्मेंटल केमिस्टरी के बारे में थोड़ा थोड़ा जानेंगे जिसमें हम यह देखेंगे कि इसमें क्या क्या जगा है जहां से कोशन जो है वो आ सकते हैं किे त्ुमार टार्ट क्यों कि महीं हैं जो हैं मदलब ऐसे की नैट्रोडुन साइकल चल रही है तो उसमें से क्या चीजा है जो इनवर्मेंट पीनिकारक है हो खिल में से पहुंचती है फिर वही atmospheric layer के बारे में देखेंगे कि layers क्या क्या होती है atmosphere के around ozone किसमें पाई जाती है ozone का role क्या होता है जेनरली environmental based जो everyday life chemistry है उसके बारे में हम इसमें जानकारी थोड़ा सा लेंगे ठीक है तो start करते हैं इस lesson को तो जैसे कि पहला environmental pollution दूसरा topic रहेगा हमारा atmospheric pollution उसके बाद हम move करेंगे tropospheric pollution से और फिर further यह चीज़े जो हैं gaseous air pollutants देखेंगे और फिर global warming और acid rain के बारे में पढ़ेंगे आगे और भी पढ़ेंगे इसी lesson में आगे यह जनरली जो पहली जो भी मेर topics अभी cover करूँगा उसके बारे मैंने लिख रहा है ठीक है तो बात करते हैं environmental pollution के बारे में तो environment pollution क्या जनरली जो भी environment में pollution जो भी फैल रहा है अब किस वज़ाद से फैल रहा है gases की वज़ासे फैल रहा है gases भी कौन इंडस्ट्री में होता है इंडस्ट्री में जो कि किसी चीज को मैंने फैक्चर करते तो जो गैसियस पॉल्यूटेंट्स निकलने का मतलब क्या क्या जैसे गैसियस जैसे carbon dioxide carbon monoxide और petrol डीजल इनके combustion के वज़ए से जो gases involved होते हैं देखो चीज में पता देता हूं जो पेटरॉल हो गया डीजल हो गया या जो भी fossil fuel हो गया यह हानिकारक इसली हैं क्योंकि यह जो होते हैं एक तो पूरी तरीके से complete combustion नहीं होता है इन चीज़ों का मैंद पूरी तरीके से जो है यह decomposed नहीं यह पाते डिग्रेड नहीं हो पाते, incomplete combustion होता है, जिसके वज़े से जाहतर यह क्या होता है, अगर कोई भी चीज जिसमें carbon present है, तो वो क्या देगी, carbon dioxide को evolve out करेगी, है ना, इसको क्या करेगी, evolve out करेगी, तो यह क्या है, generally एक example हो गया, किसका, environmental pollution का, ठीक है, gas के तौर पे, अगर दिखा बाहर के तरफ जब निकालती है, तो जातर river वगयरा को क्या करती है, damage करती है, वहाँ पर pollution फैलाती है, जिसके वज़े से क्या होता है, कि river में BOD वगयरा देखते हैं, biological oxygen demand, वो क्या हो जी, बहुत जादा बढ़ने लग जाती है, है न, BOD वगयरा, अगर हम water के बारे में बा biological बोले तो मतलब कि soil related जो भी contamination होता है, किसी भी चीज का, किसी भी element का, lead का, arsenic का, nitrogen related किसी भी चीज का, जो कि further microorganism के लिए भी खतरा है, क्योंकि अगर microorganism को कुछ पंगा पड़ेगा, जो कि हमारी farming या agriculture चीज के point of view को देखते हुए, बहुत जादा important है, तो क्या होगा कि हमा इसलिए हम environmental pollution पर थोड़ा ध्यान देते हैं, क्योंकि इस पर अगर ध्यान नहीं देंगे, तो हमारी life को sustain करना भी बहुत जादा दिक्कत महीं हो जाएगा, जहां पर भी हम रहते हैं, जिस भी system में हम रहते हैं, ठीक है बच्चों, तो जैसे कि मैंने बता दिया, कि क्या होत मैं थोड़ा बताता हूँ, combustion में क्या होता है, generally, तो जब combustion process चलती है, किसी भी चीज को जब breakdown हो जाता है, gases के form में, तो क्या होता है, कि वहाँ पे अगर CO2 evolve हो रही है, जैसे कि मैं थोड़ देर पहले बता रहा था, तो यह क्या करती है, क्या global warming के लिए effect करती है, सही है, प्रिथिवी के ताप्मान को धेरे-धेरे बढ़ाती रहती है, मतलब हर century में यह धेरे-धेरे कुछ point से यह raise कर जाता है, Celsius में, जो ताप्मान है, प्रिथिवी का, further industrial evolution से पहले कुछ और था, industrial evolution के बाद कुछ अलगी चल रहा है, क्योंकि industries का जब evolve होगी, तो क्या कर करेगा ही, न, environment को degrade करेगा, मतलब sustainability, जो common लोग की, उनको कहीं न कहीं हमपर करेगी, हम क्या करते हैं, कि generally, किसी भी चीज को बहुत ज़्यादा अच्छा बनाने के चकर में, देखने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा बनाने के चकर में, उसको anatomically इतना ज़्यादा व पढ़िए, हम इस बात के बिल्कुल भी ध्यान ने रहता है, हम उसे paint brush करागा, उसे चमका देती हैं, तो यह भी एक must, मतलब कहा सकते हैं, जो कि hack, होना तो नहीं चाहिए ऐसा, क्योंकि अंदरों नहीं खुप सूरती होना नहीं चाहिए, किसी भी चीज में, तो थोड़ा स इसी चीज़े हमें देखने को मिल सकती है, clean अगर आप नहीं भी करें, तो कम से कम यसी हालत में उसको छोड़ दो, लेकिन हम क्या करते हैं, हम उसे और ultra जादे क्या करते हैं, बिल्कुल ultra direction में चलते हैं, जैसा requirement होता है, उसके opposite चलते हैं हमेशा, क्योंकि, क्या सबको पीट स्पेर के लेयर के बारे में, मैं थोड़ा रब कर देता हूं इसको, क्योंकि ये थोड़ा पंगा पड़ जागा अगा अगर जगा नहीं रहेगी तो, तो एक लेयर बना लेते हैं, मस्ट सी अर्थ की लेयर, ठीक, इसके उपर एक और लेयर, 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 इसके उपर एक और कमी बनाते हैं, ज्यादा लेयर रिंग नहीं करने चाहिए, ठीक, तो देखो, इसको तो जानते ही होगे आप ठीक अब इसके ओपर counting कर देथा हूँ 1, 2, 3, 4, 5 ठीक तो हम atmosphere की layer के बारे में देखेंगे अब हम किस में रहते हैं troposphere में रहते हैं general पहले वाले में troposphere यह atmosphere की layer है जो generally 5 प्रकार के होते हूँ यह उनी के बार में बता रहा हूं कि टी अस्च्ट्रेटोस्फियर पी आजिए मां तो में स्ट्रेटा मौस्फियर कि घ्ये टी से हैं थिल्फियर कि दो शेलने कुर्ण करते Πाराइब है कि वह सक आगे कि यह यसाएन किसमें रहते हैं कुसमें पाए जाता है कि इसकी लेयर ज्यादा तर कितनी ही होती है टेन क्रीमियोंतर टक उसके बात जोटारी 5 तक क्या देखा जाता है 40-50 तक क्या दिखा जाता है ए यह लिएवर फ़र्दर फिर आगे मेसोसपेर है थर्मसपेर एकजोसपेर है तो ओस जोटTer वो इस्ट्रेटोस्फेर में ही होता है ट्रोपोस्फेर बगएर जिसमें हम रहते हैं हमारी लैप सस्टेन होती है लेव और्गनिजम की ठीक तो अर्थ की यही चार पांच छे पांच ले रहे हैं इसका थोड़ा वह बादा देता हूं निमोनिक अगर आप को याद करनो तो आ क्या है इलॉन मार्स की कंफनी उसमें क्या करते हैं वह लोग रोकिट से क्या करते हैं एक मतलब यातरा कर वातें जांता कि आगा आगे यातरा कर रहते हैं generally मने एक shipment की company है जिसके बार में हम इंडिया में तो हम उसे shipment company ही बोलते हैं और भी further क्या पता उसे कुछ काम होते हूं तो उसी का जो CEO है XCU कह से सथा हूं क्या पता वो retire कर गए हूं या नहीं करें पता नहीं तो उन्हों मैं भी recently किसी इन में से किसी जगह पर वो रॉकेट से घुमने के लिए गए थे तो आप मुझे बताना कि वह कौन सी line है मैं पता देता हूं कीमन line करके कुछ line है आप उसका नाम बता सकते हो comment section में कि वह कौन था जो पाए जाता है क्या क्या ले रहे हैं उसकी क्या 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 काम है अब further move करते है इस lesson में atmospheric pollution के बारे में देखेंगे थोड़ा atmospheric pollution में यही जो atmosphere में pollution होते हैं generally जो की layer में pollutions होती हैं अब किसमें ज्यादा pollution होती होगी इंसान रहता कहां पर troposphere में रहता है तो हम जो भी हम बेड़ा घरक करते हैं जाते हैं ट्रपो स्फेर को ही harmful करते होंगे धिरे धिरे वो चीज़े जो होती होंगी उसी का हम दूसरे layers पर भी देखने को मिलता होगी कि अगर आप कोई चीज जड़ सही घटिया कर दोगे तो धीरे-धीरे उसका effect तो और जादा बढ़ता ही चला जाएगा इसका छोटा सा example भी अगर मैं बात करूं तो आपने वह सुनाओगा बायो मैगनिफिकेशन अगर अपने 10 वागेरा में पड़ा हो तो उसमें क्या होता है कि कोई चीज अगर छोटे माइने पर घटिया हो जाती है या खानीकारक होती है तो जैसे जैसे जो फर्दर ट्रॉफिक लेवल वाली जो स्पीसिस होती है अगर वो उसको कंजूम करती ह हैं तो धीरे-धीरे क्या होता है कि वह उनकी लाइफ को भी हमपर करती है और उन में तो और जादा खतरनाक होगे उभरती है वह चीजें तो ऐसा एटमोस्फेर का भी है कि आप अगर बॉटम पे अगर आप क्या करोगे बॉटम अप्रोच को देखोगे क्या कहते हैं उसको किया हो सकते हैं ट्रोकर इसकािर्ष की वजएसे नर्श की वजएसे आपने क्या ओकस Nightbare सो ऑकसाइड फॉलंध गे बाद कर ले है और किस चीज है औकसाइड ऑफ कार्वन के बार हिबात कर ले है और किस चीज की ऑकसाइड सोभ नैट्रोजन के बार हुना एक्षेद बासे में अगर हम देखें तो इस फेरिक पॉल्यूटेंस होते हैं अब सेलफर हो गया हो गया रिखैनों गया लेट हो गया नैट्रोजन हो गया है यह सब चीज़े से या क्या सकते हैं, अगर वो पूरला कमशिन होगा, तो वो क्या से करता है अगर पूर बेखोन होगा तो कारभुन डाक साट रिलीस करेगा? यह आप हो ही बताना कमेंट से सक्षण में ठेक एशली म।क्न हुद्स क्या करण गया दूसरी चीज़ों में कीपार जैसे इतनोल हो गया ब्यूतनोल हो गया उन सब चीजें के ओपर भी मूब करें इसको अगर हमें कम करना है तो हमें क्या यूज करना पड़ेगा एथनोल बेस्ट इंजन हो गया इन सब को इस्तेमाल करना पड़ेगा लेकिन इन में भी कुछ शॉर्ट कमिंग से जिसके वज़ उन हाली चीज है नहीं सोनार की तुम पर तो नहीं मिले गी। उससे बह Arts मेंगी चीज हो गहीं तो डिज़ल ओगया पेटरोल हो गया मुझा से यह टूंợ गर्यम और और क्या हो एक कार्बन मॉन आंक सएड़ हो गया और और दूसरी चीज़ेंढ़े लग से और भी बहुत सारी चीज़े हैं अब Oxides of nitrogen में क्या होगा है जेनरली आपने पढ़ा होगा कि जो nitrogen होता है वो क्या होता है वो इनर्ट गैस होती है मदब reactive नहीं होती किसी चीज के साथ लेकिन कोई भी चीज रेक्टिव कब तक नहीं होगी अगर कोई इंसान है वो रेक्ट नहीं करता दूसरों की चीज़ों पर जेनरली रेक्टिव नहीं करता नॉर्मल रहता है थोड़ा सा भी हसमेजा कर दो थोड़ा जाना शुरू हो जाएगा लेकिन अगर किसी दिन हमने उसको सुबा से लेके शाम तक पीटते ही रहे तो क्या होगा हमारा सर फोड़ देगा एंड में ठीक है उठके कितना भी कमजोर हो एक चीटी को भी अगर हम मारते हैं तो भी मरते मरते भी हमको मिथनोई कैसेड का स्व आप रहे रहे हैं वहां तक चल रहा है लेकिन अगर आप इसको बहुत जबरदस तरीके सा हीट कर दोगे किसी चीज को तो हीट करने के बाद ये भी सांत नहीं बैठेगा ये भी अपने ऑक्साइड बना लेगा और प्रकार की चीज़ें कर लेगा फिर बाद में वह सोयल मे लेकिन क्या होगा जब इसको आप 1500 DB कैलूंक कि और जेए डिज्क के बताना ऑदेगरी केलविंग ये सेल्सियेस आप जब इसको दोगे जनेरली कब देखने को मिलता जब इयर स्ट्रैक होता है हावा में स्ट्रैक होता है लेकिन हाव मिसालों वाले इस होता है है यह ना no term बोल रहा हूं बाब चलाव बोल रहो हो में गलाव इन सपार्क लिंग बगर जब देखने को मिलता तो वहाँ पे इरिस्ट्रेक अगज देखने को जब मिलता तो वहाँ पे बहुत जासे ताप मान हो जाता है उसकी वज़से से यह चीज़े चो होती है वो अपने ओफसाइड को क्रियेशन कर लेती है अब सेलफर की बात करें तो सेलफर तो एक बहुत भेंकर चीज़े इसने क्या-क्या नहीं दिया दुनिया को यह पूछो एक तो बहुत गटिया स्मेल होती है इसके पंजांटी स्मेल सर्फर मैं पढ़ाऊंगा वह भी मतलब का लेसन है वह बैसिकली बायो मॉलेक्यूल करके है कैमेस्ट्री में भी है बायो में भी है तो जन्रली सेलफर जिसमें देखा जाता है उसके एक मिध्योनीन और एक होता है सिस्टीन इन में पाए जाते हैं इसका उक्साइड से कोई लिलने देना नहीं जन्रली मैंने बता है कि सहल पर एक कंपोनेंट होता है मिध्योनीन का भी सिस्टीन का भी कारबन तो सबको पता है बिल्डिंग ब्लोक है हर चीज का नैट्रोजन भी नैट्रोजन यह कणड़ में भसी होते हैं बहगवान की तरह नेंटेशिक्स परसेंट किसी बी चीज का यहीं कवर करता है ठीक है इसको हटा देता हूं तो और एक और चीज ऑक्साइड सब से क्या होता है सेलफर डायोकसाइड होता है एसो टू होता है यह सब चीजे बनती हैं यह सब चीजे जो बनती हैं तो इसमें अपने एक बहुत अच्छे एक्जामपल पढ़ा होगा वह एसे ड्रेन वाला अगर आप हो याद हो तो उसके बारे में थोड़ा बताता हूं कि तो अब हम पढ़ेंगे एसे ड्रेन क्या होता है ठीक है एसेड रेन एसेड रेन कलर या एसेड वाला रेड है लेट मास पेपर को रेड में तब्दील कर देता है अगर यह पढ़ेगा सेलफर डाइपसेड वाला तो तो क्या होता है एसेड रेन में जो भी हमने इंवर्मेंट को दिया है बहुत टाइम से कंबस्चन के थ्रूप अलिमेंटल चीजों के त्रूब जलाके बुजाके कचड़े को जलाके जमीन में कुछ चीजों को मिलाके उसके बाद वो चीज वेपर बनके हवा में गई उसके बाद फिर वापस हमारे पास वापस आती है उन सारी चीजों की घर वापसी हो जाती है ठीक है तो सेलफर भी उस यह सारी चीज एतनी मस्त होती है कि किसी भी चीज के स्ट्रक्चर को उसकी कलर को फेड करने के लिए एक परियापत मातर में इनके पास अपना पोटेंशल होता है ठीक है इसका जीता जाकता एक्जम्पल तो आप नौमी दस्रीन में भी अपने पड़ा होगा उसको हम क्या कहते हैं ताज महननना क्या करें इसके लामेश टौन की का वो बिलकुल फेड कर द्यासने फेडिंग फेडिंग 의ीजन के तरुपे एक्ट करते हैं कि कर देदे वोंगे को इघर धुश करतें तो वहँ और को फास करगे एगर वाइट हो तब तो Apple कि कर देते हूं उसको काम-तमांब तो वहां पर क्या देखा गया कि वहां पर अपने ट्रैपीजेम के बारे में भी पड़ा होगा कि भारत पूर माथुरा वाला वहां पर ओईल रिफाइनरी जो थी वो थी उनके वज़े से बहुत जाद के बाहं कि निकलती थी क्या करती थी मंईंवान्म को डैमेज करती थी क्योंकि यहांब हावा में जाएंगी तो यह इलग होगा ककाश की वहाग हो न सारी प्रेशर को बदलने के लिए आप अपना optimum level ही देखोगे, optimum level पे ही growth होगे आपकी, जब तक आपको एक stress condition नहीं मिलेगी, आपका evolution होगा ही नहीं basically, क्योंकि life को sustain करने के लिए बहतर से और बहतर बनने के लिए, ठीक है, हमें क्या चाहिए, pressure चाहिए, एक timing चाहिए, एक temperature चाहिए, हर चीछ चाहिए, ठीक है, हमारी body पे भी चीज़े होती है, अगर हमारी body में कोई भी biological cycle चल रही है, तो उसमें भी pressure की जरूरत है, temperature की जरूरत है, body को homeostasis maintain करने के लिए, भी एक proper optimum चीज़ें सही होती है, ठीक है, और जब वो stress condition में जाते हैं, तो body के भी responses होते हैं, वो बहतर भी हो सकते हैं, औ चीज़ों को decrease कर देगे, तो यह अपना potential तो बहुत मस्त तरीके से बढ़ा लेगा, कि भाई मैं तो अब sulfur dioxide बन जाओंगा, ठीक है, और sulfuric acid बन जाओंगा, मस्त काम करूंगा, ठीक है, लेकिन यह environmental की ऐसी तैसी कर देगा, बुरी तरीके से, environment को क्या करेगा, पंगा कर तो वहाँ पर इन सब चीज़ों को ऐसा environment मिलेगा, कि यह और खतरनाक चीज़े बन जाएंगे, तो खतरनाक बनने के बाद ही क्या करेंगे, दूसरी चीज़ों को affect करेंगे, इन सब के biological symptoms और जादा हैं, जैसे कि यह disease के तोर पे कैसी कैसी act करते हैं, इनके oxygen, nitrogen के oxygen क्या करते ह करते हैं, carbon dioxide के oxygen क्या करते हैं, carbon monoxide क्या करते हैं, तो disease के तौर पे देखेंगे, तब तो बहुत सारा, एक wonder है हमारे पास बताने के लिए, कि bronchitis हो सकता है, respiratory syndrome हो सकता है, emphysema हो सकता है, और body में oxygen carrying capacity भी decrease हो सकती है, वो मैं आगे बताऊंगा थोड़ा इसमें, lesson में, कि उसमे और क्या-क्या हो सकता है, ठीक, तो यह सब चीजे हमको है, वो देखने को में लेगे, स्वारी थोड़ा move कर गया, धुंदला तो नहीं कहीं मनजिले, देख लो एक बार जाके, सब कुछ ठीक तो आ रहा है ना भाई, लग तो ठीक ही रहा है, दिख रहा है न कोने वाला, कोन इसको मिटा देता हूं, फिर हांके चलते हैं, कारबन मॉन ओक्सेड के बारे में भी यहीं पर बता देता हूं, और कारबन डियोक्सेड के बारे में बता देता हूं, उसकी एफिनिटी के बारे में बता देता हूं, ब्लेड के साथ में, और क्या-क्या चीजे होती हैं, अग है ठीक है एक होता है CO2 एक होता है CO ठीक है इसको हम प्यार से कहते हैं कार्बन मोनो मतलब अकेला भाई कार्बन दो भाई कार्बन डायोकसाइड ठीक है एफिनिटी की टर्म इसमें अगर हम बात करें जो में पंगा काम करेगा एफिनिटी किसके साथ है ब्लेड में ब्लेड का एक मेंबर कौन है आर्बी सी में इसका नाम क्या है लाल वाला लाल रक्त कोशिका का में कंपोनेंट जिसका नाम है हेमोगलोविन ठीक तो क्या होता है कि कारबंड ऑक्साइड और एक और बंदा है यहां पर ऑक्सीजन जो एफिनिटी होती है इसकी सी ओ की किसके साथ में इसके साथ में वह लगबग तीन सो गुना जादा होती है सोचो जरा तीन सो गुना जादा होती है ठीक ग्रेटर लिख देता हूं यार मैं इसमें ठीक है ग्रेटर होती है देन ओटू ऑक्सीजन से इसलिए आपने सोना होगा कि क्या होता है कि कुछ लोग कहीं घूमने तिरने जाते हैं पहाड़ी बाड़ी इलाके में फिर उसके बाद एक रूम ले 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 दे हैं वहाँ पर वह मस्त कोईला जलाके सो जाते हैं और सुबा सब के सब पहुंच जा है है ऐसे जगह जहां से वापस ही नहीं है ठीक है तो वही होता है उनकी बॉडडि में oxygen की कमी होने लग जाती है धेरे-धेरे और oxygen की कमी को कौन मस तरीके से पूरा कर पाता है carbon monoxide और यह दूसरी दुने में पहुंचा देता है लोगों को क्याता है oxygen नहीं कोई बात नहीं अगर oxygen दूसरी चीजों को बैलेंस रखता है oxygen के बाद यह चीजों को बैलेंस रखता है और carbon dioxide ऐसा नहीं कि खतरनाक कैसे खतरनाक तब जब इसकी concentration बढ़ जाएगा अगर carbon dioxide नहीं रहेगा तो हम भी नहीं रहेंगे यह मदब इतना बुरा नहीं है बुरा है लेकिन ज्यादा concentration में बुरा है अब कितना 0.3 percentage है यह 0.3 percentage में अगर यह रहेगा उससे ज्यादा ना बड़े तो हमारे यूसफुल है क्योंकि आपको एक चीज बताता हूं इसको मिटा दू यह देखो इसमें मैंने क्या बता है कर बाक्सी हमोक्लोबीन अगर कारबन मौन ओक्साइड के साथ मिलता है जो हिमो कलो चाहिए ठीक है उसमें carbon monoxide gas होती है रेस्पिरेटर डीजिस को कॉस्ट कर सकती है मतलब और क्या उल्टी बगएर ला सकती conversion जैसा फील हो सकता है ठीक है मैं क्या बता रहा था कि carbon dioxide जो है वो उसकी जरूरत क्यों है हमको बता रहा था नहीं मैं तो मैं बता आता हूं यह क्यों मतलब विल्लिंग नहीं उसकी बड़रत है हमको ठीक हैं मैं कर्बहर कि जोड़ल एक क्या करता है hai क्जिसका नाम क्या है चाब्ट नेरा इस तरक्ट को पर एक जरूरा कर्फी नहीं अबने यहक्रोन। चैशन सघ्रज गरना नहीं रहेगा तो असंवी मोड़ी में जा pragmatic इस में अपने वलाया वट्स उतकी बस्कारल को realization H12O6 प्लस में क्या बनाता है यह Oxygen बनाता है और उसके साथ में क्या बनाता है H2O बनाता है अब अपनी सरद्धा की अनुसार इन सब को Balance कर लाना ठीक है देख लेना कि Carbon किसके आगे पाल लागा किसके आगे 6 लागेगा है वार्ष से मानिक विशन लिखिया अगर आपको बैलेंस नहीं था तो भी आप यहां से बैलेंस कर सकते हैं तो यहां पर आपश च्या लगेगा जिस्से बारावर हो जाएगा तो रोल आपकार्बन डियोकसिड भाया अगर कारबन डियोकसिड नहीं रहेगा तो फोटो संथेसिस की जो प्रोसस है वो तो रुख जाएगी ना और अकर फोटो संथेसिस का प्रोसस रुख जाएगी तो कौन मर जाएगा यहां से ओटो-ठ्रॉफ ओटो-ठ्रफ मर घख जिर हो फो ही सब्सक्राइब ऐस समझाइए कि फांग मों क्यों है अगर कार्बन डियोकसाइड नहीं रहेगा तो पहले बात तो यह ग्रीन हाउस के तौर बैक्ट करता है फोटो संथेजिस की प्रक्रिया में इसकी बहुत साथ जरू दे क्यों कि यह नहीं होगा तो कार्बोहेड़िट का बीसिक यूनिट ग्लुकोस नहीं बनेगा त इसके वज़ए से तापमान को मैंटेन रखते हैं अगर यह नहीं होगा तो इतनी जब मज सरदी पड़ेगी कि कम्मल हमेशा लपेट के कम्मल मान बनना पड़ेगा हमको ठीक है तो यह मैं मिटा देता हूं मुझे लगता है आपको यहां तक ऐसी ट्रेंद तक यह क्लियर र वभ करते है तो तो अधिक्त्र पड़ेंगे उसमें कि आप देखना है हमैं बाटिक्लर पालोटेंटेंट के बारे में तो होते हैं जिनमें फानी के बीसाइस को डेंग होünk और समया मतलब की उनक्ञा पर्रींट यूनिंट होती यह पांटी पर मिल्यन में फिपी बीई व्य million या parts par million तो यह participants pollutants होते हैं generally आप हम इनके बारे में ज्याद़ सुनते हैं कि पिछले बहुत कुछ time से क्या होता है कि इनकी जो मातरा हैै बहुत ज्यादा increase करने लग गई है environment में तो हम कहते हैं यह बहुत ज़्यादा वह प्रेज़ेंट है तो इसलिए क्या करते हैं जिसमें क्लीन योर हाउस फ्रॉम इंसाइड ऐसा कुछ बोलते हैं आप जानते हैं आपको यह चीजे खतरनाक दिखती है पर आपको घर इसे ज़्यादा परदूश्रित है जैसा बाहर है वैसा आपको घर भ चीजे जोंको वह क्लीन करते हैं ठीक है जनरली प्यूरिफायर होते हैं वह एर प्यूरिफायर होते हैं तो उसमें यह पर्टिकुलेट्स मैटर जो होते हैं उनको रिलीस करवाते हैं ठीक है बच्चों तो अब हम आगे देखेंगे यह स्मोक क्या होता है निस्ट क्या होता इंन में प्रेजेंट हो सकते हैं। बहुत ही चोटे में में चीजहुतें, जो हैं आप मास्क काई दिशा सवेफिके जाता है है। इसे वज़ह से लिए 1979 में दिखा जाती हैं। जे सब्टेवरों wonderful friends छोटीन music सब्सक्राइब चाहिए। इसमें से किसी एक डबे को पकड़ लो इसे हम क्या करते है पोर साइज मतलब इसमें यहां पे बीच में कुछ क्रोसिंग व्रोसिंग नहीं बस धागा धागा जा रखा है उपर और नीचे से तो यहां से जो बेसिकली जो मेंटर पास हो पाएगा या जो भी पर्टिकुलर में इसमें से पास हो पाएगा वो इसकी पोर साइज कहते हैं कि मतलब इसमें 2.5 से जादा जो बड़ा होगा वो इसमें से पास नहीं हो पाएगा 2.5 से मीनिमम वाले जो पास हो पाएगे ऐसे ही वाइरस का भी कुछ पोर साइज होता है कुछ रेंज होती है जो इसकी साइज हो पर्टिकुलर वाइरस का जो एक बड़ा सा साइज होगा या छोटा सा साइज होगा उसके साइज के बारे में बताता है वह उसी को हम पोर साइज कहते हैं कि कोई चीज किसी चीज में से कितने एजिली पास हो पाईगी या नहीं हो पाईगी उसे हम पोर साइज के बारे मैंने particular pollutants में particular matter जो होता है उसके बारे में हम pore size में हम देखते हैं ठीक है कि वो कैसे कोई चीज होगी वो छोटे होगी तो पास हो जाएगी बड़े होगी तो पास नहीं हो पाएगी ठीक बचाव के तोर तरीके और purify करने का कि कोई कोई चीज लगाया भी रखा कोई machinery अपनी purifier लगाया हो तो उसमें भी कुछ होता कि इतने से इतने तक को purify कर सकते इस से ज़्यादा छोटा आगया तो ये भी काम नहीं कर पाई कुछ range होती है generally उस चीज की लेकिन अब तो pollutants इतने ज़्यादा चोटे चोटे और माइनूट सोगे हैं कि वो इनसे भी क्या करते हैं escape कर जाते हैं ठीक है अब देखो next जो है हमारा वो क्या है smoke के बारे में पढ़ेंगे ठीक तो smoke क्या होता है generally अगर आप सोचो तो वैसे वो तो बताने कि ज़रूती नहीं पर smoking के cigarette का मतलब है smoking होता है एक टाइम पर है सिगार ले लो cigarette ले लो कुछ भी ले लो ठीक तो जो भी smoking बगएर होती है वह solid और liquid combination होती है जो कि body में जाके harm करती है लेकिन harm वो इसलिए नहीं करते क्योंकि आप उसको पी जाते हो इसलिए करते हैं कि उसमें कुछ harmful components होते, beno-piring या beno-queeanine करकर के उसमें कुछ nicotine होता, यह सब अटावयकों कि कुछ components होती है उसमें ठीक जो की बहुत जादा हमारी जो cycle है, generally life cycle उसको हमपर करती है ठीक है तीरे दिरे दिरे हमपर करती है mindải़क पढ़ता है ब्रेन के हार्मोन पे उसका प्रभाब पड़ता है ठीक है ब्रेन जो हार्मोन रिलीस करने में जो मदद करते हैं उन चीज़ों पे उसका प्रभाब देखने को मिलता है ठीक तो brain में भी जो hormone release करते हैं मैं generally brain की बात नहीं कर रहा है brain में जैसे hypothalamus हो गया जो कि stimulation का काम करता है दूसरे hormones का फिर वो putatory glands को देखता है master organs होते हैं वो थोड़ा बाय लोग से connect कर दिया मैंने इसको basically बस बताने का था कि यह कैसे निकोटीन हो गया बैंजोपाइरीन हो गया यह कैसे काम करते हैं smoking में और हमारी body पर कैसे कैसे affect करते हैं ठीक है तो next जो है मिस्ट जिस अब पार्टिकुलेट क्या है पार्टिकुलेट पॉलिटेंट की है condensation होते हैं वह इक्जामपल उसके बाद dust क्या होता है आपको पता है यह नाक में यह चला जातों जिसके बाद बहुत लोगों को allergy होती है चीक बगर आती है ठीक है तो क्या होते हैं वह solid particles होती है ठीक है जिनका size क्या होता है 1 micro meter तक होता है अब यह distribute करते हैं एक माईवान माईवा जिसको दिखातें तो यह दिखाते हैं कि एक मेंटर जो होता है वह कितने के बराबर होता है कि अ हृमाईवाट की यहٌशों की है ठीक है यह फेले से पढ़ाओं का माइक्रों पढ़ाते हैं उसके बाद नैनल पढ़ाते हैं उसके फेट को पढ़ाते हैं जीक का पढ़ाते हैं जीक इस से ज्यादे कि म high- connais ट्यवन तरह कम ध्यान रखते हैं जैनरल के परण अभर के इंवोर्मेटर कोके और दॉक्त हैं घर के natuur को टो गन्ट्रॉल कर सकते हैं लेकिन बाहर कि नो रिट्वक करने के लिए कावई एक इंसान नहीं चहिए होगा एक पूरी सोसाइटी की जुद पढ़ते हैं सोसाइटी के बाद फिर लेबल ऑफ सोसाइटीज, कम्यूनिटीज, उसके बाद फिर वो और जादा बढ़ता रहता है, फिर उसके लेबल बढ़ते रहते हैं, तो जितना जादा आप शुरू करोगे, मैं दो शुरूआत तो एक बेसिक उनिट से ही होगी, एक स्मॉल से ही होगी, लेकिन धेरे धेरे बढ़ता रहता है, इसलिए, आपको कोई भी अगर environmental कोई प्रोटेक्ट करना है, तो आपको अपने स्टेज से जो है, किसी भी चीज की शुरूआत करने पड़ेगी, और धीरे धीरे हो चीज है, वो बढ़ती चली जाएंगी, ठीक, ये एक्जाम्पल मैंने क्यों बोला, मै बार में बात करते हैं, उससे पहले मैंने क्या लिख रखा है, बता देता हूं, sublimation, generally, और distillation, इनके process, boiling point, जब boil करते हैं, तो fumes बगर में देखने को मिलता है, sublimation, क्या होता है, नेप्थलीन बोल, जो अपने पढ़ा होगा, क्या होता, generally, किसी भी चीज को solid से गयास में बनाने के प्रकरिया को, हम sublimation कहते हैं, जिसमें क्या temperature की जरू होती है, distillation, एक purification technique है, जिसके तरुक हम distill कर पाते हैं, किसी भी चीज को purify कर पाते हैं, है ना, boiling point, boiling temperature देने के बाद ठीक, ऐसी एक example बढ़ा होगा, जिसका मुझे, एक ऐसी भी चीज होती है, क्या करते हैं, जिसको हम काफी जाता joke बना करते हैं, कि ऐसी कौन सी चीज होती है, जो डालते है liquid है, फिर उसको temperature देने के बाद, वो solid में बतल जाती है, example में हम बताते हैं, basin के पकोड़े, है ना, स प्रोब्लम करेंगा, हमपर करेंगा उसी activity को, मैं थोड़ा उपर से मिटा देता हूं, यह उपर कप्स को समझ में आएगा, मुझे लगता है, ना, क्या होता है, कि कोई चीज छोटी होगी, तो हमारा नाग में चले जाए, नाग चले जाएगी, रेस्पिरेटर सिंड्रम का इसलिए मैंने बता है कि इसका size होता है, और size बहुत जाएदा इसमें ध्यान रखने वाली चीज़ों से, क्योंकि अगर size और ज्यादा छोटा होता चले है, तो उस चीज़ पे काम करना बहुत जाएगा, तो हमारे ब बॉड़ी में चला जाता है, जो कि डाजेस्ट मतलब जो की मतलब यूटिलाइस कहीं होता हो वैसे कवैसे पड़ा रहते हैं तो दूसरी चीजों को हमारी बोड़ी में ऐसा नहीं कि अगर कोई इन्रीक्टिफ चीज नोन-्रीक्टिफ चीज आएगी तो शांत से बैठ रहेगी वह दूसरी प्रोसेस में भी ने देना नहीं है लेकिन फिर भी तुमाइब उस जगह पे लोगों के लिए हामफुल होना तो यह हमारी बोड़े में कोई भी चीज भले ही नोन रेक्टिव चली जाती है अन्रेक्टिव चली जाती है लेकिन उसके बाद क्या होता है तो जो दूसरी प्रोसेस होती है उनको क कि नीचे वाला डंक से समझाना है तो नीचे हम क्या पढ़ने वाले हैं पढ़ने वाले हैं लेड रिलेटिड प्रोब्लम्स है ना तो आपने एक चीज का नाम सुना होगा अभी अच्छा मुझे यह बताना कि कौन सा जो वाइकल यह ट्रांसपोर्ट में हम कौन सा टाइप यूज करें फूर्थ एफ शिक्स ते कौन सी जनेरेशन का यूज कर रहे हैं बी एसल क्या है बिएस कुछ ऐसे नाम होता है उसका कमेंट सेक्षिन में बताना सार्च करके जन्रली निउस्पेपर में आता रहता कि हम कौन सा टाइप यूज कर रहे हैं तो देखो लैड रिल में इसे इंजन बगारे में लगाई जाता है मतलब यह क्या करता कि जो फ्यूल्स होता है ना जो भी हम फ्यूल यूज करते हैं लैड उसमें लैड तो होता है जन्रली तो उसे क्या करता कि लैड को यह ऐसा कर देता है ऐसा कमशन करवाता है उसका कि लैड जो है वो ज्याद करें हैं ना तागि हमारे इंवर्मेंट के इस चीज का प्रभाब ना पड़ें तो इन सब चीजों को चलना है तो इसे में लेड भी आता है ठीक कि अब मेर को समोग के बाइर होता है लग रहा है गषाल करेव्य को ही आसीज को संदी्क बिंश्द करें बन रहा है कुछ गरम को सॉलिड लिक्विड का कॉंबिनेशन डेस्ट के साथ में कोहरा अगर जो भी है इंवर्मेंट के वज़े से तो इस मूग में क्या दिखा जाते हैं इस मुग दूपरकार की होते हैं कुद एक क्लासिकल दूसरे वाले कौन से होते हैं जो संलाइट की प्रिजन समें काम करते हैं और reducing agent की तरह काम करते हैं, reducing कर देते हैं, environment को reduction कर देते हैं, ठीक है, दूसरे वाले कौन से होते हैं, जो sunlight की presence में काम करते हैं, है ना, और इसका result क्या होता है, कि ये unsaturation चीज़ों पर काम करते हैं, unsaturated चीज़ें क्या होगी, अगर अपने chemistry पढ़े तो आपको पता होना चीज़ें क्या होगी, unsaturated compounds बेसिकली वो होते हैं, जैसमें devil bond का presence होता है, ठीक है, और saturation उसको कहते हैं, जैसमें devil bond का presence नहीं होता, और जैसे sunlight बता रखा तो आपको पता चले ही रहाएं कहां पर होगा, warm conditions में present होगा, है ना, कहां-कहां से ये चीज़ें निकलती होगी, automobile से निकलती होगी, factory से निकलती होगी, industry से निकलती होगी, तो ये परकार के क्या होते हैं, smug होते हैं, generally ये environment में पाए जाते हैं, लेक एक classical process में ठंडे में पाए जाते हैं, हुमिड में होते हैं, reducing nature में होता है, photochemical क्या हो, sunlight, warm, unsaturated मतलब, presence of double bond, उनको break करते हैं, ठीक हैं, अब देखो, generally जो, जिनमें double bond present होते हैं, आप सोच सकते हो, जहां पर double bond present होगा, वो चीज़ खुद बखुद ही क्या रहेगी, unstable रहेगी, ठीक हैं, क्योंकि वहाँ पर kink है, कोई चीज, कोई चीज ऐसे है, और कोई चीज ऐसे है, इसमें कितने होगी होगी है, यह सेमेट्री मेंटिन कर रही है, और कोई चीज डवल बॉन्ट है, अचा, आप इसे chemistry के terms में समझते होगी, कि डवल बॉन्ट जो होता है, वो stronger होता है, लेकिन अगर हम इसे थोड़ा bio के field में देखें, तो जब हम membranes की बात करते हैं, तो वहाँ पर double bond होते है, लेकिन जब हम इन सब चीज़ों को molecules के से हटा के, biological system में लाते हैं, तो वहाँ पए बिलकूल opposite हो जाता है, वहां पर हम देखते हैं, कि जो double bond होते हैं या single bond है, जो membranes के बारे में बात करते हैं, generally cell के membranes के बारे में, तो वहाँ पे हम देखते हैं, कि जो single bond वाला होता है वो ज़्यादा stable होता है as compared to double bond वालों के ठीक है तो यह unstable वाला जो था यह बायो के उसमें था ठीक है chemistry के उसमें नहीं था तो unsaturated में क्या होता है यह जब light पढ़ती है तो यह unsaturated वालों को तोड़ पाते हैं double bond वालों को और वहां से photochemical smoke वहां से generate होते हैं ठीक है बच्चों तो इसमें हमने देखा कि कैसे कैसे smoke plus fog और different प्रकार के देखे fumes क्या होता है mist क्या होता है dust क्या होता है smoke क्या होता है reducing क्या होता है oxidation क्या होता है कैसे वह काम करते हैं अच्छ थोड़ा reducing के बारे में भी बता देता हूं करते हैं और और उक्सिडेशन वाले क्या करते होंगे यह जैसे यह पोटो केमिकल क्या है यह ओक्सिडेशन वाले हैं ठीक है यह करते होंगे हब को रिलीज करते होंगे यह है यह अध्येशनन को रिलीज कर देते हैं एसा कर सकते हैं ठीक गनेशने की स्कूराएं। क्योंकि आप पता चल जाए कि जो भी रेक्शन आएगा फिलिंग दब्लेंग में बहुत कम ही पूछते हैं रेक्शन वगरा तो इसके रेक्शन नहीं पूछते हैं जब आप और गैनिक कमेस्ट्री पढ़ोगे न तो वहां पी रेक्शन का माइन होता है कि रेक्शन यह रेक् क्या टेंप्रेचर है क्या प्रेशर है यह सब चीज़े जो हती है और गैनिक रेक्शन में देखे जाती है यहां पर प्रटन के बारें प्रड़ेंट कैसे बन रहे हैं तो इसके बारे में उतना ज्यादा देखने की ज़रत नहीं जैसे देखा आपको पता ही है कि ईसे नेहत्योग बनाता है कैसे प्रोकसाल आटलनिंग नेटियल क्या होता है अक्रॉलिंक क्या होता है थी सब रिचेंट ओब देखेंड को मिलते है घंडीघन करें प्रडो बेसिकल क्या हुआ कि जो लाइट कीी प्रेंट में किसी चीज़ करिगडान किसी pollutants का creation हो रहा है उसमें smoke जो photochemical मतलब की light की वज़ा से chemistry में क्या change हो रहा है किसी भी compound के उसके वज़ा से वो क्या बना रहा है उसी को हम क्या करते है photochemical processes ठीक है और जब वो pollutant बने मतलब तो जो हमारे लिए हानी का रहा है तो हमेंने क्या कहते थे photochemical pollutants ठीक है बच्चों जो कि example किसका है oxidation का है ठीक है oxidation में sunlight को पता ही थे कैसे हमने denote कर था हम्यू से एक formula होते है ना c वाला light की speed वाला है ना frequency वाला एक अग्यू उसी से है यह जो कि chemistry के शायद दूसरे लेसन बता रखाए या ब्रोगली कोई कोई क्वेशन है उसमें इसके बार में बता रखा है energy के बार में बता रखा और स्थिन लेंडा न्यू लेंडा बता रखा है ठीक है फ्रेक्वेंसे से कुछ रिलेटेड और एनर्जी के बारे में यह बता रखा है इस इकल टो एच मिव है ना तो यह है अब फर्दर मूव करते हैं तो बच्छो अब हम आगे की तरफ मूव करते हैं आगे हमें क्या देखना है कि ओजून का फॉर्मेशन कैसे होता है का फॉर्मेशन कैसे होता है फिर फर्दर मूव करेंगे उसके के स्टेडिस के ऊपर थोड़ा जो कि अंटर्टिक में क्या होगा था साउथ पूल में कैसे वहां पर डिप्लीट हुई थी ओजोन के लेयर कैसे हमने इस्टेडी देखी थी प्रोटोकॉल क्या-क्या होते हैं मां डलव बेसीखली ग्शाम में ऐम ने कूछा जाते हैं कि य मॉक्रीय्ट प्रोटोकॉल की से इपर चीज़ से टीज़स किस से रिलेटेड़े लेटटिन यह सब चीज़ें पूछे जाते infeo क्या होता है कि उसके बाइक हम धेखिंगे कि ऊट्राफिकेशन क्या होता है pathogen क्या क्यों होती है कि जो basically water co contamination basically major contaminants क्या होती है water के कौन किसे macron gonna get some इसमें पाइजाते जिसका example is streptococcus fecalis और इस शेरिशिया कोला ख़तरनांकि सपलवेंगेंस कुस्थ इसलिए मैंने लिखे निए उसके बाद यूट्रिफिकिशन के बारे में बात करने के बाद हम थोड़ा safe limit की तरफ move करेंगे कि fluoride की safe limit क्या होती है lead की safe limit क्या होती है nitrate की safe limit क्या होती है इन सब चीजों के excessive होने के वजय से जब यह अपने safe limit को cross कर जाती है तो कौन कौन से डिजिस हमें देखने को मिलती है जैसे मेरे पीछे लिखा पढ़ाऊगा कि ozone कैसे बनता है तो ozone बनने के लिए क्लिए ozone का molecule क्या होता है oxygen plus oxygen oxygen मतलब 3 oxygen को जोड़के क्या बनता है ozone बनता है यह मुझे बहुत अच्छा लगा बताने में कि 3 oxygen को जोड़के ozone बनता है क्योंकि कोई भी अगर इंसान जो के मदब जो भी science field से नहीं है वो ozone ऐसे ही बनाएगा कि 1 oxygen plus 1 oxygen plus 1 oxygen लेकिन अगर भूँ धंग से बोलेगा तो थोड़ा पढ़ा लेखा बेपकोफ है तो बोलेगा कि 1 nitrogen oxygen plus 1 nitrogen oxygen plus 1 nitrogen oxygen oxygen is equal to o3 लेकिन ऐसे नहीं होता है जनरली oxygen का molecule जिसे हम o2 कहते हैं जब वो एक nascent oxygen के साथ react करता है तब जाके process बनती है क्या ozone के formation होती है लेकिन उसके लिए भी किसी चीज की ज़रुत होती है ultra wallet raise की ठीक है मैं आपको ultra wallet के raise के बारे में बहुत है कि इसमें भी A B C ऐसे प्रकार की जो ultra wallet raise होती है depending upon कि उसकी wavelength क्या है कोई ज्यादा खतर ना के कोई कम खतर ना के कोई repair में भी काम करती है DNA damage की time ठीक है बायो के terms में बता रहा हूं तो उसमें भी आपको देखने को मिला है कि इसकी जैसे कि A हो गया, B हो गया, C हो गया depending upon इसकी wavelength केतनी है नानमेटर में ठीक वैसे अब तो जैसे कि इन्होंने बता रहा है कि O2 plus UV is equal to O plus O मतब तोड़ दिया जिसे nascent oxygen अकेली oxygen को हम क्या कहते है nascent oxygen कहते है generally stable तो होते हैं नहीं unstable ही होते है अगर कभी कभी क्या होता है कि यह free radical regeneration भी होता है अगर हम chlorine की reaction की बात करें ठीक है जो कि हमें CFC में देखने को मिलता है जो कि एक मुख्य कारण रहा है इस चीज का ozone depletion के time मतब क्लोर फ्लोर कारबन जो है वो एक मुख्य कारण रहा है ऑजन में उसने काफी बड़ चड़के हिस्सा लिया है ozone depletion में ठीक है क्योंकि हम उसका इस्तमाल जब किसी चीज का भी environment हुई है body हो उसका कोई भी चीज गलत या सही इसलिए नहीं होती कम मातरा में क्योंकि हमें पता ही नहीं होता कि क्या effect कर रहा है कोई नहीं सी चीज है तो उसका effect हमें पता ही नहीं body पर हम उसको करे जा रहे है बहुत time से इस्तमाल लेकिन जब उसका ill effect आना शुरू होगा तब तक में बहुत जात देर हो चुकेगी चीजें खतम होनी शुरू हो चुके होंगी हमारे बाद इसलिए इंसानों को चीजें बैलेंस में करना चाहिए और use and throw की वज़े use and recycle का मदब यूज करना चाहिए ताकि इससे क्या होगा कि एक stable या balance में जो है प्रोसेस चलिए जिस चीज की बार में हमें नहीं भी पता हम उसका कभी excessive use नहीं करेंगे तो पहले तो refrigerator में दबा दबा कि इसको इसको इस्तमाल करा गया ACA वेगार खुब मस्तर के से इस्तमाल करें थंडा रहा गया बिल्कुल 45 degree में भी 6 degree ताप मान का इस्तमाल करा गया तो दीरी दीरी तो यह हुआ कि सुरू में इसकाए पता नहीं था जैसे जैसे बढ़ता चला गया इसका देखने को मिलने लगा हम लोगों को ठीक और यही वाली बात है इसमें कि एक चीज़ बोली जाते पहले आओ पहले पाओ लेकिन समाज में ऐसा नहीं होता पहले जिन लोगों ने जितनी भी चीज़ें इस्तमाल कर ले ना उसका एड़वर्स एफेक्ट नेक्स्ट आने वाली जनरेशन को देखने को मिलेगा ऐसा नहीं कि वो पहले आये पहले पाए लेकिन पहले क्या पहले उन लोगों को मुझे हैं मुसीबतों का सामना नहीं करना पड़ेगा अब जो next upcoming generation है उनको यह देखना पड़ेगा जैसे देखो एक छोटा सा सब्सक्राइब करते लेकिन अब हमारे आने वाली generations के लिए हम क्या चोड़के जा रहे हैं जैनरली देखा जाए तो कुछ भी निए चोड़के जा रहे हैं उनके पास मतलब कोई काम ही नहीं बचाब फोन एडिक्ट क्यों नहीं होंगे हमने उससे बाहर की घुमने के आदाद लोगों की पढ़ाई लिखाई की तरफ मा ता पिता को जादा ही गौर करते हैं बच्चों के भली बच्चा पढ़ता नहीं वह पाता लगया कि किसी चीज़ को प्रेशर में करा जाए तो चीज़ सक्सीड होई नहीं सकते कभी भी तो यह सब देखने को मिला हमने अब क्या बच्चों के पास बाहर नहीं रहा गया आउट्डोर्स गेम खेलना बंद हो गया इंडोर ही जादा हो रहने लगए तो इंसान इंडोर रहेगा बोर होने के लिए कुछ में कुछ तो करेगा ही ना तो उसका दिमापकाल तो चलता है वो फोन चलाता है यूटूब देखता ह बनाता है यह सब चीज़ें करता है दिन भर वो बीजी रहेगा लेकिन लिटरली बीजी नहीं है और नहीं हो मेकैनिकली थक रहा है ना वह एक्सरसाइज कर रहा है कुछ भी नहीं कर रहा है तो आने यह इन्वर्मेंटल पॉलूशन भी इसका बहुत बड़ा कारना है कि हमन बड़ा गलत एक तरीके से तो चलो वापस के आजाता हो टॉप मतलब कि ओजन से फिर नेस्ट तरीके से टूटिंग आई है ठीक फरदर मूव करते तो ने साउथ पोल की स्टेडी के बारें बता रहा कि वहीं पे एक होल पाया गया था जिस पे हमें पता चला कि ओजन का डि है जब करी गई वहां पर फिर उनको पता चला कि भाई इसका मूख के कारण तो सी एक लोड़ो फ्लोरो कार्मन जिसको मस्त तरीके से इतने दिनों से रेफ्रेजिडेटर में और इसी में धंग से इस्तमाल कर रहे हैं अब देरे-देरे इस पे कुछ काम करा जाए फ्रियों करें वह बहुत मुश्किल होता है ठीक है जैसे कि इतनौल इंजन बना रहे हैं लोग लेकिन यह है कि उसका कंप्लीट कंबर्शन में भी दिख्कात हो रहे है प्लस उसका जो प्रोसेस चल रहा होगा मैकैनिकल इसमें कहीं न कहीं कुछ हैं पर आ रहा होगा इसकी वजह से ह हैं थोड़ा ब्यूटेनॉल या भाई हड्रोजन की तरफ भी मूब कर रहे है इतनौल उतना दाद एफिशेंट नहीं होगा इसलिए हम उसके भी क्या सब प्रोड़क्स देख रहे हैं मतलब कि उस पाथवे से और भी कुछ बेनिफिशल अगर बन सकता है जिसमें कि आउट प्रोड़क्ट्स जो हैं ऊस चीज पर हम आपकरते हैं तो फैंशे बाद उसके टे यकम के टरह करते हैं जो ऊबतार रहा हैं तो फाशा Nadal के ग्रते विच्री का अतश्र लॉटेज्म रीबिकरता नعلब राटानियोमिकर 205 प्रस फित्यभी को सब्भी कि अब्रक्र रखका है ढोवथे होने में क्लो फ्लो पर बीडिकल के क्या होते हैं वो रिच्छन रटने वाले है व्युक्त रट्म से 되ath to उसका कोई नहीं है मतलब उसका और कुछ नहीं जनरली उसी में फिर कुछ CFC के साथ में और कुछ रेजेंट बगारा बता रखे होंगे तो वह आप रटलो उसको बिसीकली भगर उसमें शमझने के लिए यह है कि क्या कैसे काम कर जोगी उसमें बता रखा है थोड़ा ने की तरफ अगर करते हैं थोड़ा मतलब एटमसफेर वाला ओजान वाला घर खतम हो गया तो वाटर पॉलेशन की तरफ अगर हम मूव करें तो इसमें हम क्या देखते हैं कि वाटर पॉलेशन किन-किन वज़ा से होता है और वह बहुत तरीकी के हो सकते हैं कि सॉयल में अगर आप इसी चीजे इस्तमाल कर रहे हैं यह पानी खेट का जो है कनेक्ट इरीवर में चला जा रहा है तो उससे भी वाटर बॉडिस में देरे-देरे पहुंचरा है उससे धीरे-धीर जो organism जो water bodies में रहते हैं उनको भी उस चीज का सामना करना पड़ता है ठीक उसके बाद हम बात कर रहे हैं biological oxygen demand के बारे में तो देखा होता है क्या है कि किसी भी organic waste को तोड़ने के लिए bacteria को जो oxygen चाहिए होता है ठीक है एक और बताता हूं किसी भी organic waste को तोड़ने के लिए microorganism को जो भी चाहिए होता है क्या चाहिए होता है oxygen चाहिए होता है उसे हम क्या कहते है biochemical oxygen demand ठीक है कि इस chemical को breakdown करने के लिए कितना हमें oxygen चाहिए अब देखो biochemical oxygen demand जतनी जदा होगी उस पानी की quality उतनी जदा घडिया होगी ठीक है क्योंकि उसमें oxygen बहुत जदा चेडिमांड बहुत जदा है उसके oxygen को इतनी oxygen उसको मिलनी पारी ठीक है तो इससे बहुत जदा पंगा होता है वहां की water quality जो है वह decrease हो जाए कि एक मीजर एक देखने के लिए कि पानी की quality कैसी है वहाँ पे ठीक है जनरली जो हम water pathogens के बारे में अगर हम बात करें तो क्या हो सकता है उसमें E.coli हो सकता है E.coli हो सकता है Strepto, Cocos, Phicalis हो सकता है ठीक है जो कि water pollution को cause करते है ठीक Eutrophication के बारे में बता देता हूं थोड़ा Eutrophication मतलब कि algal bloom Generally इसमें क्या होता है कि जो भी plants वगेरा है मतलब जो भी plants rooted submerged वगेरा plants जो float पानी के अंदर है तो क्या करते है दिखो आपको पता है कि plants क्या करते है कि oxygen अगर वो यूटिलाइस करने लग गए ठीक है मतलब कि अगर oxygen को उनको जरूरत पढ़ने लगे अलगी है basically अलगी की बात करहा हूं मैं plants के बारे में बात करहा है वो जो क्या कर रहे है कि वहां पे उग गए उसके वज़े से क्या हो रहा है जो atmosphere से या हवा से तो जब वो नहीं हो पारा तो वहां पे क्या होता है कि eutrophication देखने को लगे bloom देखने को मिल जाता है धेरे-धेरे plants या algae जो है धेरे-धेरे plants basically algae बोला जाए तो धेरे-धेरे फैलने लगे है पूरे surface के उपर तो उसकी वज़े से क्या होता है कि oxygen का depletion शुरू हो जाता है तो जो भी organism या microorganism या fishes वगरे जो पानी के अंदर रहते हैं ठीक उनको oxygen की कमी महसूस होने लग जाती है तो इसकी वज़े से वहां पे क्या होता है उनकी तादाद जो है वो decrease करने लग जाती है ठीक है तो इसी को हम utrification कहते है excessive nutrition हो जाता है वहां पे nutrients environment ज़दा हो जाता है oxygen की कमी हो जाती है उसे हम क्या कर जाते है utrification क्या जाते है ठीक है अब further move करते है तो हम क्या देखते है कि ऐसे कौन-कौन से चीजें यह ऐसे कौन-कौन से compound या element जो है वो पाने में present है तो उनकी कुछ optimum range होती है अगर इससे जादा present है तो कोई-ना कोई syndrome कोसिस करने लग जाएंगे disease होने लग जाएगे body में जैसे कि आपने mini mater disease इटाइ-टाइ disease के बारे में सुना होगा कुछ cadm, कुछ mercury इन सब चीजों के विज़े से जो होते है ठीक है तो इनके बारे में देखें कि इनकी range के जैसे इसमें बता रहा कि फ्लोराइड है या lead है या nitrate है इनकी कुछ range है देखो दो फ्लोराइड है अगर यह 1 ppm से कम रहेगा मतलब 1 ppm से कम रहेगा parts per million रहेगा या उससे कम रहेगा 2 ppm से कम रहेगा तो जनरली हमारे तूथ को क्या structure प्रोप्र मतलब इसको strengthen करेगा ठीक है लेकिन अगर उससे जदा हो जाएगा तो यह तो क्या करेगा यह हमारे brown maltilling disease मतलब दातों में क्या हो जाएगा brownish color होना शुरू हो जाएगा वैसा लगने जंग जासा कुछ महसूस होने लग जाएगा और कम मातला में अगर यह optimum मातला में रहेगा तो हमारे दातों को तूथ डिके से बचाएगा ठीक है इस्ट्रॉंग करेगा फ्लॉराइट कहते हैं इस्ट्रॉंग करेगा दातों को ठीक केल्शिम भी इस्ट्रॉंग करता है अब लेड जो है उसकी मात्रा अगर पचास पार्ट्स पर बिल्लियन से अधिक हो जाएगी तो क्या करेगा यह ज उसके बाद नाइट्रीट के बार में अपने पड़ाओ नेट्रीट के आनो थ्री नेगटिव ठीक इसमें क्या होगा कि अगर यह पार्ट्स पर मिलियन में 50 से अगर जादा हो जाएगा तो यह मेधाय मोनोगलोबीनीमिया कॉस कर देगा ठीक है तो इस केस को हम क्या कहते है ब्लू बेबी सिंड्रॉम भी कहते हैं तो यह बिमारी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी जनरली कुछ एग्जामपल है उसके डिजीज के बागी सेलफर तो उतना कुछ खास करता नहीं है 500 कुछ पीपीम या भी तक कुछ होता है उस मतलब नॉर्मली कोई कोई करता अगर उससे ज्यादे एक्सीड करें तो वो कुछ फंगा फिर कर सकता है ठीक है तो आप कुछ टॉपिक और बचे रहे गए इसमें मतलब आखर की तरफ हम मूव कर रहे हैं इसमें मतलब टू थर्ड लगबग इस चप्टर को कंप्लेट कर दिया आप वन थर्ड इसका बच तो उसके तरफ हम मूव करेंगे ठीक है बच्चों देख लो अप एक बार इसको क्या बताये में तो बच्चों लास्ट पोशिन की तरफ मूव करें चुके इस लेसन के तो हम बात करेंगे सबसे पहले पॉलुशन के बारे में soil pollution basically क्या मदब दो तरीके से हो सकता है या तो मदब को भी क्या क्या सकते है क्यी साइड हो गया हर पीकै। को की ऐसा ओरगानिक बेस्ट ज he P शुच्र बनाते हूँ अगर हमस अच्छा बनाते हूं तो अगर हमस बनाते को या जो organic layer जो बनाएगी soil की उसको कहीं न कहीं rapture कर देंगे, ऐसे bacteria को kill करेंगे, या ऐसा कोई pollutants ऐसा soil में introduce हो जाता है, तो उसके वज़े से क्या होगा, कि soil pollution देखने को मिलेगा, है न, क्योंकि जो भी चीज़े होनी चीज़ें, जो कि soil की कह सकते गुनवक्ता को बढ़ाती है, जिसके वज़े से agriculture वगरा होता है, है न, और भी, और माइक्र और उसमें survive कर पाते हैं, अगर कुछ भी ऐसे चीज़े होते हैं, जिसमें ऐसा होता है क कि soil में कुछ ऐसी invasive चीज़े introduce हो जाती है, जो कि soil के लिए हानिका रखे, तो उससे क्या होगा, soil pollution हमें देखने को मिलेगा, ठीक है, तो generally जो इस लेसन में शुरुआत करी गई, वही DDT से करी गई है, World War II के टाइम पर कहानी बताई गई है, कहानी मन थोड़ा सा बताई गई गईरा दे रखिया है, फिर इसका वही ऐफेक्ट वागईरा जो कि इसमें नहीं बता रखा, जो कि आपको बताऊना चाहिए कि बावे मैगनिफिकेशन में इसका रूल कैसे होता है, कैसे इसके कंजम्शन करने के बाद एक smaller ट्रॉफिक लेवल से higher ट्रॉफिक लेवल तक य जाता है, इस चीज़ का accumulation होने पर, बावे मैगनिफिकेशन जो कि इसका example मतब बताया जाता है, हॉक तक वाला जो आपको example दिया जाता है, कैसे एक छोटे ट्रॉफिक लेवल से higher ट्रॉफिक लेवल में, इस किसी भी इस टॉक्सिन का ये जो भी ये कर्सिन हो जानी, जो भी बड़ का उसको थिन कर देता है, वो कौन कसा compound होता है, तो उसका option दिये रहते हैं, तो उसमें DDT भी होता है, तो DDT उसका option में answer होता है, क्योंकि ये bio-accumulate करता रहता है, बाव मेगनिफिकेशन के तुरुगी और जादा धीरे-धीरे बढ़ता रहता है, higher tropic levels भी, है ना, त इंट्रडूस तो इसे अच्छे के लिए करा गया था, इंसेक्ट वगरे को मारने के लिए करा गया था, लेकिन इसका excessive use होने के वज़े से क्या हुआ, कि ये धीरे-धीरे इसके और और ill-effects के बारे में पता चला, और इंसेक्ट वगरे पर काम करने या बंद भी कर दिया ए बहुत सारे जो mosquito killing वाले जो आते हैं उसमें क्या होता है कि मॉस्कुट उसके ऊपर जाकर बैठ जाता है कभी-कभी तो कुछ होता है नहीं उसको है ना तो रसिस्टेंट डेवलप कर लेते हैं धीरे-धीरे उनकी बाड़ी ने इसे साब से अपने आपको survival के लिए ऐसा बना होगा ठीक है बागी किस्मत है अब देखो इसमें पेश्टी साइट का एक्जामपल दे रखाता है डीडीटी इसकी फुल फॉर्म होती है एक मस्त सी और स्ट्रक्चर भी होता है डंग सा लेकिन वह दे नहीं रखा है इसमें स्ट्रक्चर बगार के बारे में बात नहीं कर तो अब क्या ही करोगे जानके अभी आपके लिए इतना ही जाना है कि डीडीटी क्या होती है वही देखना कि एथेन वगारे डाइकलो डाइक कुछ ऐसे कुछ चीज होती है उसमें वह मिला कि डीडीटी का एक फुल फॉर्म है उमर को तो याद नहीं भी फिलाल तो मैं गल ठीक हर्विसाइड की बात करते इसे एक्जमपल दे रखा है सोडियम क्लोरेट और सोडियमरसिनेट और बहुत तरीके के यह जैनरल ही दो हैं हर्विसाइड के बारे में बता रखा है जो कि छोटे-छोटे जो हर्प्स होते होंगे मतलब की जो काम के नहीं होते होंगे दू इसलिए इंडिया में तो क्या है ने कि इन सब चीजों की उतिनी ज्यादा जरौत उस टाइम पर थी नहीं इनको वेस्टन कंट्रिज ने ज्यादा डेवलप कर रहा क्योंकि उनके पास मशीनरीस थी तो उसमें अगर मशीन को तो पता नहीं कि यह पौधा कौन सा है यह पौ अगर बहुत सारी जगह पर जादा प्रोडक्शन होता है अगर बिलॉंगिंग्स ज्यादा है वहाँ पर अगर वह लोग इस लेवल पर हो गई है कि वह मशीन वगईरा खरीद पारे हैं तो मशीन का इस्तमाल वह लोग भी करते हैं तो उस केस में वह पेश्टी सेड हर्भी यह मेरा एक मदब पॉइंट अब ज़रूरी नहीं कि यही सही होगा आपका अपना अलग हो सकता है कोई दिक्कत नहीं तो बाद में हमें देखने को क्या मिला कि यह पर्सिस्टेंट होने लगे हैं सारी चीजे मतलब कि क्या होता है ना कि हम यूज कर रहे हैं सब चीजों को तो कितने भी सफाई कर ले रहे हैं लेकिन यहीं चीजे कहीं न कहीं स्वैल के थूप प्लांट्स में या जो भी हमारे अरिक्री कल्चर प्रोडक्ट से उनमें यह थोड़ी थोड़ी क्या अप्यूमिलेशन होने लग गई है तो अगर हम उसे भी खाएंगे पकाएंगे तो भाले वो मतलब 10% होगी तो 10% से जाद जाद 1% 2% 0.1% भी अगर आएगी तो हमारी बॉड़ी में भी उसका इलएफेक्ट देखने को मेलेगा तो धिरी धिरी अक्मिलेट होने लगए अच्छा मैंने एक चीज बताए ती जो कारवन डियो तो उसका यह इतना परसेंट होता देख लेना यह वैसे कोई पूछेगा नहीं मुझे नहीं लगता कि कोशन कभी आता कि 0.03 कितना परसेंट क्या होता है अब ऐसे कोशन आना बंद हो गए ठीक है फिलाल तो पेपर हैंवे तो कोशन कहां से आएंगी वैसे बीसे कभी ऐसे कोशन नहीं पूछता यह MCQ बगर और यह 1-day कोशन वह जो 1-day पेपर हो तो नहीं में पूछा जाता है वो भी किसमत अच्छे होई तो वारना कोई नहीं पूछता है सबब ठीक तो वहीं बर्थ डिफ्रेक्ट वगरा मतलब न्यूबॉर्ण बेविस के लिए प्रेगनेट मतलब वुमेंस में इन सब चीजों दुनिया में आने से पहले ही at the time of क्या कह सकते हूं फेटस या embryo के टाइम पे उसमें थोड़ा-थोड़ा प्रोब्लम करने लग जाती है अब जनरली जो हम मूव करते हैं और यह सब चीजे मैं इसलिए बताना कि ट्रॉफिक लेवल पे इन सब चीजों के इंपोर्टेंड ट्रॉफिक लेवल बोले तो क्या कि अगर इन सब चीजों को accumulation होता है तो यह 10% के हिसाब से आगे चलके बढ़ता चला जाता है एक energy होते हैं जो 10% के हिसाब से घटती चले जाते हैं नीचे जादा होती ग्रीन प्लांट्स में उपार मूव करते हैं तो कम हो जाती है एक मैं energy के टरम में देखे तो यह उज्ट्रोप्स ठीक है उसके नीचे भी अगर हम देखे तो यह क्या होता है ना इसके बाद हेट्रों है नॉए इसके बाद वही कार्नी बरस है ना है मंन्रण फिर आगे चलकिंटे अगे अगर आप देखो कार्नी बरस होता है और हार्वी का ये इसने ग्विल मता पनाते हैं फाइटो प्लैंक्टों उसके बाद यह जू प्लैंक्टों की बात करें तो इस लेवल पे अगर कोई भी चीज अक्यूमिलेट होती है इसमें अगर कोई प्रोब्लम देखने को मिलेगी नीचे वाले स्ट्रेटा में मतलब नीचे वाले ट्रॉफिक लेबल में तो देरी-देरी ऊपर चलते-चलते और जी आफस्में को मिलेगे अच्योमिलेशन के वज्य स्थिक और ये कोता है यह ग्राफ की चीज का 10% अनरजी का वो वो उससे confuse मत हो ना उसमें क्यों होता है कि 10% एनर्जी जो होती है वो उपर के लिवल पर डिग्रीज करती चले जाती है इसलिए लिका जाता है ग्रीन प्रांट्स खाओ कि उसकी एनर्जी तुम्हें डिरेक्ट मिलेगी ठीक है तो एनर्जी मिलते हैं दूसरी प्रोटीन वगरे यह सब मिलते हैं लेकिन वह 10% की लौकी हिसाब से वह फीजिबाल थोड़ा नहीं हो पाता है थीक है तो वह तो अलग होगे अब ट्रॉफिक लेवल के थुरूब मैं आपको बताया दिये बायो मेगनिफिकेशन में इसमें कंफ्यूज मत हो ना ट्रेंगल में यह एनर्जी के हिसाब से चलोगे तो और ट्रॉफ आएगा फिर उसके बाद कार्णी बोरस आएगा उसके बाद फ उपर वाले जुप लेंट पर वाले मैक्रो कुछ अर्गोनिजम होंगे जो से जादा बढ़े हो उसके बाद उसके बाद चोटी फिशिव वह थोड़ी बड़ी फिशिव होगे उसके बाद क्या होगा कोई जीव जनत उनको आगी खाचा उसके बाद वेल बगर ऐसे आसे ट जाने के कुशिश करी DDT के रिगार्डिंग था ठीक कि एक 10% से 10% से फिर वो आगया अगी बढ़ता चला जाता है ठीक है एक 10% और होता है वो एनर्जी का लेंड में किसके रिस्पेक्ट में यह एक है का अब थोड़ा इदर की तरह मूब करते हैं Green कैम52 में खुसने के बाद ये देखते हैं कि व्लींग के तोर पर नहीं कि अल्टरे मेटेनिटिव तो आपने hydrogen peroxide का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया पहले आप ये ट्राइक लोर वेथिन मतलब पहले क्या होते था था ने हमारी बॉड़ी के लिए और इंबॉर्मेंट के लिए भी हानिक आ रहा है इसलिए हमने फिर दूसी चेज़ा पर मूब करें hydrogen peroxide का इस्तेमाल करा इसमें भी कपड यहां तक कि आज कल जो आपने सुनों का पैरोकसाइड ट्रीटमेंट दांतों की वाइटनिंग के लिए इस्तेमाल करा जाता है यह बहुत सारी स्टार कास्ट वगरा भी जो दांतों क्लीन वगरा मतलब जो मॉडल लाइन में है जैनरली जो लोग वो इसका इस्तेमाल जाद आए ताकि आपको सारी बाते समझ में वह मिले थोड़ा मुश्किल है मुझे ने बहुत ज़्याद ज़्यादी बोलने क्या तो रखिया है तो थोड़े स्लो करके देख सकते हैं इसको अगर आपको समझ में ना आये तो ठीक है वेसे अगर आप बिल्गुल कनेक्ट करके चल तो निए ने थीक है एगर हम एवर्यड़े केमिस्ट्री की बात करें तो हम इसलिए इस्तमाल कर जाए ताकि जो चीजए बहतरी नहीं और प्लस गृर्मेंट के लिए अच्छे हो उनका इस्तमाल करा जाए ठीक उसके बाद आखरी जो प्रोसेस एंसोरा केमिकल जिसमें इन्होंने न रह्का है एल्डी आइड वाल अग्रोप है तो इसमें क्या बता रहता है कि इधीन को जैनरली इन्होंने डावल बॉंड यह इकर प्लेडियम और कापर देके तो चोटा सा ब्रीफ के बारे में कि इस लेसन में यह चीज है कि इतना जाद इंपोर्टन तो नहीं है यह लेकिन इसमें कुछ-कुछ टर्म से जो समझ में आ जाएं तो अच्छा रहेगा मतलब एक यह रहता है कि आप अगर एक थोटा सा ब्रीफ लेके जाओनों तो आपको लेसन पढ़ने में खुछ से रीडिंग करने में बहुत अच्छा रहता है और उससे वड़ी बात है कि केमेस्टर की जो बुकें न्सीयाटी की वो दोनों इतनी बहतरीन बना रखे कि अगर आप उसको भी रीड करते तो मुझे नहीं लगता कुछ पढ़ने की जरू होते है लेकिन अगर इतना भी पढ़े तो मुझे नहीं लगता कि बेकार है मताब बहुत अच्छी बुके हैं दोनों के दोनों के दोनों मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं डिफरेंट परकार के वो जो रेज वगरा होते हैं उसके बारे में वाइसे तो फीजिक्स का पोशन ह लेकिन मैंने सोचा जहां मैंने थोड़ा यूवी के बारे में बताया है तो थोड़ा सा उसके बारे में बताई देता हूं देखो जो रेज होती है और उनकी जो पेनेट्रेटिंग पावर होती है वो एक दूसरे के इनवर्सली प्रपोर्शनल होती है अगर हम उनकी वेवलेंद की बारे में बात करें तो जैसे की लेम्डा हो गया वो इनवर्सली प्रपोर्शनल किस चीज की होगा उनके पेनेट्रेटिंग पावर की लेम्डा क्या हो गया वेवलेंथ हो ठीक है तो मैं इसको मिटा देता हूं कि मुझे अभी बताने कि कौन-कौन सी वेप्स के बारे में बताना है मुझे जैसे आज मैंने U V के बारे में बात करा वहसी बहुत सारी रेज होती हैं जैसे कि कौन-कौन सी रेज हो गई अग्स हुगें यूवी भी मिलकी हो गई ने कि इंफरा वाली हो गई उसके बाद माइकरो गई दिखता है कि रेडियो वेप अ माइक्रो वेप जेढ़रेड अमेट यह तो पता ही आपको कि अल्ट्रा वाइल ए बच्पन आ पड़ते आगे हैं ना एक स्रेज है इक षब को अरश भी मैं जिसको कहता हूँ बाई सप्कारेज टीक है इसके उपर प्रहएं उसके नाम क्या होता है गामाहरीज क्सेंधल क्यों धा जी हमारा लेन देना है वह यह ख्राण जैसे ही क्या होता है कि छार्ट नीचे की तисл करता है पैनिट्रेशन पावर भेदने वाली शक्ति ना तभी अंदर यह अंकाल दिख जाते है एक्स-डेस में ठीक है तो यह होता है इस तरफ क्या होता है वह होती है वह करती देख .. नीचे की तरफ डाउन वड की तरफ फिक है यह एर बैर की डीरेक्शन डाउन वरोड की तरफ कर जाएंगे तो वेवलेंद्ध जोगी वह होगी ग्म Verme तो तो मादब जो भी आपको लगते कि अगर मैंने कुछ छोड़ा वगेरा होता है क्योंकि जो कुछ रियक्शन्स थी वह था आप खुछ से देख सकते हैं मादब कि जैसे CFC का रेक्शन क्या चल रहा होगा नेट्रोजिन क क्या चल और सेलफर का हैसे ट्रिअ के साथ क्या चल रहा होगा ऊजो ऑफीरप और पाया और तो यहीं सब्सक्सक्राइब तो बाकि अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सोच रहों कि जो और गैनिक पॉशन है उसको थोड़ा इसका पिछला जो और गैनिक पॉशन है उसको शुरुवात करे जाए और फिर उसमें ही आगे चलके थोड़ा है बताया जाए और जो जो method जो basically में mcq करने के लिए थोड़ा बहुत मदब जानकारी होनी चे क्योंकि आप तो नॉलेजी मेंटर करता है मार्क्स तो मेंटर करते हैं क्योंकि पर नहीं होंगे तो फिर मार्क्स कोई वैल्यू ही नहीं रह जाती तो कमसे कम मैं मालब कुछ भी चीज़े छोड़े नहीं है लगता है मैं क्लियर रहा हूंगा अगर क्लियर नहीं रहा तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हूं ठीक है दोस्तों नमस्ते